हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learner's Academy में। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे रिवर्स के क्वेश्चंस को। रिवर्स के सारे एमसीक्यूज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। आपको पता है कि इसके पहले वाली क्लासेस में हम लोग रिवर्स और जो हमारी लेक्स हैं उनका पूरा कंटेंट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें डिटेल में आपको उत्तर प्रदेश की जितनी भी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं उनके बारे में बताया गया है। तो अब यहाँ पर हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। कुछ परियोजनाओं के भी इसमें क्वेश्चन सम्मिलित होंगे और कुछ झीलों के भी क्वेश्चंस होंगे। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। आगामी जितनी भी परीक्षाएं हैं उत्तर प्रदेश की, उन सभी के लिए ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, हथिनी कुंड बैराज किस नदी पर बना हुआ है? यमुना, चंबल, गंडक या फिर अलकनंदा। देखिए जो हथिनी कुंड बैराज है ये बना है यमुना नदी पर, और जब इस पे खोला जाता है पानी को, यहाँ पे छोड़ा जाता है, तो बहुत ज़्यादा बाढ़ की समस्या भी देखने को मिलती है। तो हथिनी कुंड बैराज अगर कभी भी पूछा जाता है तो वो बना हुआ है यमुना नदी पर, ये बात ध्यान में रखेंगे। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतवा नहर किस स्थान से निकलती है? पिपरी, परीक्षा या परीक्षा या फिर नरौरा, फैज़ाबाद। तो आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं। सो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट है, परीक्षा नाम की जगह है जहाँ से बेतवा नहर निकलती है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हथिनीकुंड बैराज जो है वो कितने राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ऑप्शंस दिए गए हैं तीन, चार, छः या फिर पाँच। तो हथिनीकुंड बैराज जो है वो पांच राज्यों की संयुक्त परियोजना है एक तरीके से। तो ध्यान में रखिएगा, जो यमुना नदी पर बना हुआ हथिनीकुंड बैराज है ये पांच राज्यों की संयुक्त परियोजना है। अब अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर कौन-कौन से स्टेट शामिल हैं, तो देखिए हथिनीकुंड बैराज जो है इससे हिमाचल प्रदेश, इसी के साथ साथ हरियाणा और यूपी तो है ही, राजस्थान और दिल्ली, दिल्ली जो कि हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, इतने राज्यों को लाभ मिल रहा था। लेकिन क्या हुआ कि नाइनटीन सेवेंटी एट में नाइनटीन सेवेंटी एट में जब बहुत ज़्यादा बाढ़ आ गई तो जिसकी वजह से बैराज ये जो हमारा है ये क्षतिग्रस्त हो गया। और फिर नाइनटीन नाइन्टी फोर को इन पांचों राज्यों के बीच में एक समझौता हुआ, जिसके तहत फिर नाइनटीन नाइन्टी फोर में ही हथिनीकुंड बैराज बनना स्टार्ट हो गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, निम्न में से उत्तर प्रदेश की कौन सी पेयजल परियोजना है? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से यूपी की कौन सी पेयजल परियोजना है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है गोकुल बैराज परियोजना, ये उत्तर प्रदेश की परियोजना है, ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट, गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? सोन, रिहंद, रामगंगा या फिर चंबल। देखिए जब नदियों को हमने पढ़ा था तो उसमें हमने देखा था कि सोन की सहायक है रिहंद, और रिहंद नदी पर ही गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध बना हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट river हो जाती है इस बांध की वजह से, तो ध्यान में रखेंगे गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध कौन सी नदी पर है? रिहंद नदी पर है।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या वन के रूप में प्रयोग किया जा रहा है? देखिए गंगा नदी को यूज किया जा रहा है, हम लोग जानते हैं कहाँ से कहाँ तक का जो मार्ग है वो राष्ट्रीय जलमार्ग कहलाता है। प्रयागराज से लेकर के हल्दिया तक के रूट को हम लोग क्या कहते हैं, national water highway, national water highway first के रूप में जानते हैं। तो अगर पूछा जाता है राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में कौन सी नदी में बना हुआ है, कहाँ तक बना हुआ है, तो आप प्रयाग से हल्दिया ध्यान में रखेंगे, गंगा नदी पर बना हुआ है। इसके बाद में आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन है, यहाँ पर फर्स्ट सूची को आपको सेकंड से मैच करना है और सही उत्तर का हमें चयन करना है। आपको इधर दिया गया है स्थान और इधर पे नदियाँ दी गई हैं, चित्रकूट है, जौनपुर है, मथुरा है और अयोध्या है। इधर नदियों को मैच कराना है, तो एक दो नदियाँ भी अगर आपको आती होंगी तो आप मैच करा ले जाएंगे आसानी से। जैसे कि फेमस नदी है सरयू जो कि अयोध्या की है, हमें पता है। और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि और कौन सी नदी को हम मैच करा सकते हैं। तो यहाँ पर चित्रकूट में पाई जाने वाली नदी है मंदाकिनी, इसी के साथ साथ जौनपुर की में गोमती नदी और मथुरा यमुना नदी जो कि दिल्ली से होकर के आती है, तो हमें मथुरा में भी ये देखने को मिलती है। तो इस तरीके से हम देख लेते हैं हमारा ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है। अयोध्या सरयू यानी डी का थ्री, डी का थ्री दो, दो में है। और इसी तरीके से चित्रकूट मंदाकिनी इसमें भी है, इसमें भी है। और Jaunpur Gomti, Jaunpur Gomti option number B हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, फुल्लहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। फुल्लर झील के बारे में पूछा गया है तो उत्तर प्रदेश में ये है। और साथ ही साथ इसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि गोमती नदी जो है इसी झील से निकलती है। अगर जिला पूछा जाता है तो जो फुल्लर झील है वो पीलीभीत ज़िले में स्थित है, पीलीभीत जिला, तो ध्यान में रखिएगा। इसको हम लोगों ने लेक्स वाली क्लास में किया था, तो अगर आपने वो क्लासेस नहीं कंप्लीट की हैं तो पहले आप वो क्लासेस कर लीजिए, तभी क्वेश्चंस करने में भी अच्छा लगेगा। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस हैं वो नदियों और झीलों से संबंधित ही हैं। इसमें से एक दो क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिल जाएंगे उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम में, खासकर जैसे कि UP आ रहा है, इसी के साथ साथ आर ओ ए आर ओ है और भी कई सारे एग्जाम हैं। यूपी पी सी एस में भी इस तरीके के छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कभी कभी, तो हमें ध्यान में नहीं रहता है। तो यहाँ पर अगर आप अच्छे से रिवीजन करेंगे, सारे क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं, प्रीवियस आए हुए जितने भी क्वेश्चन हैं सभी का कलेक्शन लिया गया है और नए जितने बन सकने वाले क्वेश्चन हैं आगे आने वाली परीक्षाओं में उन सभी को यहाँ पर कलेक्ट करके लाया गया है ताकि आपका अच्छे से रिवीजन हो सके। तो फुल्लर झील भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, पीलीभीत ज़िले में ये स्थित है, ध्यान में रखिएगा। और गोमती नदी यहाँ से निकलती है। नेक्स्ट, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर बना हुआ है? सोन, बेतवा, रामगंगा या फिर चंबल। तो रानी लक्ष्मीबाई बांध आपका बना हुआ है बेतवा नदी पर, ध्यान में रखिएगा।
इसके बाद फिर मैचिंग का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको स्थान दिए गए हैं और इधर आपको भागीरथी, अलकनंदा, अलकनंदा मंदाकिनी, ये सब नदियों के नाम दिए गए हैं कि इन सभी, इन दोनों का संगम जो है, यानी जैसे भागीरथी और अलकनंदा है इसका संगम कहाँ पर है, अलकनंदा और मंदाकिनी इसका संगम कहाँ पर है, अलकनंदा और पिंडार गंगा इनका संगम कहाँ पर है। ये तो आपकी रुद्रप्रयाग में हो गई अलकनंदा और मंदाकिनी। इसी के साथ साथ विष्णु प्रयाग जो है यहाँ पर धौली गंगा और अलकनंदा ये दोनों नदियाँ मिलकर के विष्णु प्रयाग का निर्माण करती हैं। अगर हम लोग कर्णप्रयाग की बात करें तो कर्णप्रयाग में अलकनंदा और पिंडार गंगा, और देवप्रयाग की अगर हम लोग बात करते हैं तो देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा। हम देख लेते हैं कि हमारे जो ऑप्शंस दिए गए हैं उनमें से कौन सा मैच हो रहा है। ए का हमारा है सेकंड, ए का टू है और ए का टू है, इसी के साथ साथ बी का हमारा है थ्री, सॉरी बी का है फोर और सी का है थ्री और डी का क्या है, डी का है one, two four three one, two four three one, option number A हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला गंगा के किनारे स्थित नहीं है? एटा, अलीगढ़, गोरखपुर और मुजफ्फरनगर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गोरखपुर जिला जो है वो गंगा के किनारे स्थित नहीं है, बाकी सारे जिले गंगा के किनारे स्थित हैं। यमुना नदी उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। सहारनपुर से एंटर करती है यमुना नदी, ध्यान में रखिएगा। और यहीं पर अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि गंगा नदी कहाँ से एंटर करती है तो बिजनौर से एंटर कर जाती है यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि गंगा का उद्गम कहाँ से माना जाता है? गंगोत्री, बंदरपूंछ, सियाचिन या फिर बोल्डारो। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है गंगोत्री। हम लोग जानते हैं कि बंदरपूंछ से तो यमुना का उद्गम होता है और गंगोत्री से गंगा का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी अपवाह नदी कौन सी है? गोदावरी, नर्मदा, महानदी या फिर गंगा। तो गंगा जो है वो भारत की सबसे बड़ी अपवाह नदी है। इसका नदी तंत्र बहुत बड़ा है, कई सारी नदियाँ इसमें आकर के मिलती हैं। और भागीरथी और अलकनंदा नदियों का मिलन स्थल है। अभी हम लोगों ने जो वो लिस्ट वाला क्वेश्चन था उसमें भी देखा था कि भागीरथी और अलकनंदा का जो मिलन स्थल है उसको हम लोग क्या कहते हैं, देवप्रयाग के नाम से जानते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यमुना नदी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में गंगा से मिल जाती है? तो हम लोग जानते हैं कि प्रयागराज में गंगा नदी से यमुना नदी मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले से राज्य में प्रवेश करती है? तो अभी आपको बताया था कि यमुना जो है वो सहारनपुर ज़िले से, जबकि गंगा जो है वो बिजनौर से एंटर करती है, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश की अधिकांश नदियों का प्रवाह किस दिशा से किस दिशा की ओर है? तो ज़्यादातर नदियाँ जो हैं वो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर बहती हैं इस डायरेक्शन में। तो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से, तपोवन से, विष्णुप्रयाग से या सतोपंथ से? देखिए वो गंगा ही जो है, जो जब स्टार्टिंग में इसकी यात्रा शुरू होती है तो गंगोत्री से स्टार्ट होती है, बट तब इसका नाम गंगा नहीं होता है, तो भागीरथी नाम से ही निकलती है। तो इसका नाम ये कहाँ से निकलती है? गंगोत्री से। नेक्स्ट, उद्गम स्रोतों के आधार पर उत्तर प्रदेश में कितने प्रकार की नदियाँ पाई जाती हैं? तीन तरीके की नदियाँ हैं। हम लोगों ने कंटेंट में जब डिस्कस किया था तो सबसे पहले यही देखा था कि ये ऐसी नदियाँ जो हिमालय से निकलती हैं और ऐसी नदियाँ हैं जो मध्य भारत से यानी पठारी क्षेत्र से निकलती हैं और कुछ ऐसी नदियाँ हैं जो मैदानी भाग से निकलती हैं, जिसमें से एक उदाहरण था गोमती नदी है, कर्मनाशा नदी है, ये सभी बीच में मैदान से ही निकलती हैं और गंगा नदी में मिल जाती हैं। नेक्स्ट, गंगा नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो हमेशा ध्यान में रखिएगा 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। देखिए नदियों की लंबाई कोई फिक्स नहीं होती है, बाढ़ के समय में नदियाँ अपना रूट चेंज करके और ज़्यादा लंबाई ले लेती हैं। जब गर्मियों का मौसम होता है, मानसून नहीं रहता है, उस टाइम नदियों में पानी कम हो जाता है, जिसकी वजह से लंबाइयाँ घटती बढ़ती रहती हैं। तो नदियों से की लंबाई से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं ज़्यादातर, बट गंगा नदी की कॉमन है तो आप ध्यान में रखिएगा 2525। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली नदी जिसे हम लोग शारदा नदी भी कहते हैं, ये उत्तर प्रदेश के किस जिले से राज्य में प्रवेश करती है? पीलीभीत, लखनऊ, अयोध्या या फिर कन्नौज। तो क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर है पीलीभीत से। पीलीभीत से जो शारदा नदी है यानी जिसे हम लोग काली नदी भी कहते हैं, ये उत्तर प्रदेश में इंटर कर जाती है। गंगा नदी राज्य के किस जिले से बिहार में इंटर करती है? देखिए जब हम लोग मैप में पढ़ रहे थे तो जो ऐसे निकला हुआ जिला है, यहाँ से यहाँ से निकल करके ये बलिया बलिया से जो है कहाँ पर इंटर कर जाती है? बिहार में इंटर कर जाती है। तो 23 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, बलिया जिला। इसके बाद में क्या रहा है, यमुना नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो हम लोग जानते हैं बंदरपूंछ है यमुना नदी का उद्गम स्थल। 25 नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित नदियों में से किनके उद्गम स्थल हिमालय में नहीं है? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, गोमती, रामगंगा, बेतवा और शारदा। इनमें से कोई दो है, अब हमें चूज़ करना है कि इनमें से कौन सी दो ऐसी नदियां हैं जिनका उद्गम स्थल हिमालय में नहीं है। देखिए जब हम लोग गंगा नदी पढ़ते हैं उसके बाद इधर आके यमुना प्रयागराज में मिल जाती है, नीचे से यहाँ से बेतवा आकर के यमुना में मिलती है, और शारदा और रामगंगा की कहानियाँ कुछ इस तरीके से हैं, गंगा में मिलती हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इधर से जितनी भी आने वाली नदियाँ हैं, गंगा, शारदा, रामगंगा, ये सभी क्या हैं, हिमालयी नदियाँ हैं। जबकि गोमती river जो है, गोमती river जो है पीलीभीत ज़िले में फुलहर झील से यहाँ पर निकलती है और गंगा में आकर के मिल जाती है। तो गोमती river और बेतवा river ये दोनों हिमालयी नदियाँ नहीं हैं। इसके अलावा जो रामगंगा और शारदा है ये हिमालयी नदियाँ हैं। तो कौन सा ऑप्शन हमारा हो जाएगा? वन एंड थ्री, यानी option number C is the correct answer.
नेक्स्ट, सारण सिंचाई नहर कहाँ से निकलती है? आपको नदियाँ दी गई हैं, कोसी, गंडक, गंगा और सोन। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, कौन सी? गंडक। गंडक जो river है वहाँ से सारण सिंचाई नहर निकाली गई है। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? आगरा नहर, शारदा नहर, गंडक नहर या फिर ऊपरी गंगा नहर। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, शारदा नहर। शारदा नहर जो है वो यूपी की सबसे बड़ी नहर प्रणाली है। निचली गंगा नहर का निर्माण किस स्थान पर हुआ है? 28 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है नरौरा। नरौरा में जो है निचली गंगा नहर का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट, टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स किस नदी पर स्थित है? भागीरथी, धौली गंगा, मंदाकिनी या फिर अलकनंदा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है भागीरथी। भागीरथी पर टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। रिहंद घाटी परियोजना किस जिले में है? भदोही, सोनभद्र, ललितपुर, मिर्जापुर। तो हमारा करेक्ट आंसर है यहाँ पर सोनभद्र। सोनभद्र में रिहंद घाटी परियोजना है और ये परियोजना जो है वो रिहंद नदी पर बनी हुई है, ये भी बात ध्यान में रखेंगे। इसी के साथ साथ ये किसकी सहायक है? सोन की सहायक है रिहंद नदी। नेक्स्ट 31 नंबर क्वेश्चन है कि ऊपरी गंगा नहर का निर्माण कब हुआ? तो 1842 से लेकर के 54 के बीच में ऊपरी गंगा नहर का निर्माण हुआ। मेजा जलाशय नहर का निर्माण किस नदी पर किया गया है? आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, यमुना नदी, बेतवा नदी, बेलन नदी या फिर चंबल नदी। 32 का करेक्ट आंसर है बेलन नदी। बहुत ही इंपॉर्टेंट river है ये हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव से। जब हम लोग इसकी हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें जानेंगे कि बेलन नदी का क्या महत्व है। 33 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सी नहर अंतर्राज्यीय नहर है? आगरा नहर, शारदा नहर, यमुना नहर या फिर गंगा नहर। तो 33 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आगरा नहर। ये जो है अंतर्राज्यीय नहर है। हरियाली एक नई योजना है, ये किस लिए है? द्वितीय हरित क्रांति लाने के लिए, मरुस्थल के वनीकरण के लिए, बंजर भूमि के विकास के लिए या फिर गोचर भूमि के विकास के लिए। तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बंजर भूमि के विकास के लिए ये योजना लाई गई है हरियाली। मध्य गंगा नहर का निर्माण किस जनपद में हुआ? 35 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है बिजनौर। मध्य गंगा नहर का निर्माण कहाँ पर होता है? बिजनौर में। बिजनौर से ही गंगा यूपी में एंटर करती है, ये भी बात ध्यान में रखेंगे। और इसी के साथ साथ उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है हमें बताना है। 36 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है यमुना नहर। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? यमुना नहर। वाटर सेक्टर रिस्ट्रक्चरिंग प्रोजेक्ट कहाँ पर स्टार्ट किया गया है? गंगा यमुना दोआब, गंगा गोमती दोआब, गोमती घाघरा दोआब या फिर उपर्युक्त सभी। देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा करेक्ट है, लेकिन अगर आपको दोआब नहीं पता है तो बता दें कि जब जो दो नदियाँ होती हैं उनके बीच का जो प्लेस रहता है उसको हम लोग दोआब कहते हैं। जैसे गंगा और यमुना है तो जहाँ पर यमुना से मिल जाती है उसके बीच में ये जो प्लेस है इसको हम लोग दोआब कहते हैं, दो नदियों के बीच का स्थान।
नेक्स्ट, कौन सी नहर प्रणाली उत्तर प्रदेश व बिहार की संयुक्त नहर प्रणाली है? निचली गंगा, ऊपरी गंगा, शारदा या फिर गंडक। तो जो हमारा गंडक नदी प्रणाली है ये उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त नदी प्रणाली है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? गांधी सागर, जवाहर सागर, गोविंद सागर, गोविंद बल्लभ पंत सागर। तो कौन सी है जो चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, थ्री और फोर। थ्री और फोर यानी गोविंद सागर और गोविंद वल्लभ पंत सागर, ये चंबल घाटी परियोजना से संबंधित नहीं है। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, बेतवा नदी किस जिले में यमुना नदी से मिल जाती है? हमीरपुर, जालौन, ललितपुर, झांसी। देखिए बेतवा नदी जो है जब यमुना नदी में मिलती है तो हमीरपुर में मिलती है, ये बात ध्यान में रखिएगा। Forty two number question, Uttar Pradesh में सबसे अधिक लंबाई में नहर किस जिले में है? प्रयागराज, प्रतापगढ़, रायबरेली या फिर अमरोहा। तो फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रायबरेली। सबसे ज़्यादा लंबाई में नहरें कहाँ पर हैं? रायबरेली में हैं। घाघरा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? मानसरोवर, अमरकंटक, त्रिवेणी या फिर मापचाचुंगो। तो घाघरा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? मापचाचुंगो, इस जगह से घाघरा नदी निकलती है। उत्तर प्रदेश का कौन सा हिस्सा सर्वाधिक बाढ़ से प्रभावित है? बुंदेलखंड, पश्चिमी, मध्य या फिर पूर्वी। कौन सा हिस्सा है जो सबसे ज़्यादा बाढ़ से प्रभावित रहता है? तो पश्चिमी हिस्सा है जो सबसे ज़्यादा बाढ़ से प्रभावित रहता है। नेक्स्ट, चंबल नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? स्टेट पूछे गए हैं, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, उत्तराखंड है और बिहार। कौन से स्टेट से चंबल नदी निकलती है? फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है हमारा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश से आकर के चंबल नदी यमुना में मिल जाती है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? तो सबसे ज़्यादा नलकूपों से सिंचाई किस में होती है? यूपी में होती है। हमारे उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा नलकूपों से सिंचाई होती है। गोमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? कई सारे क्वेश्चंस में इसका डिस्कस हो चुका है कि पीलीभीत जिले से, जो पीलीभीत जिले में जो फुलहर झील है, फुलहर झील, वहाँ से गोमती नदी का उद्गम होता है। सोन नदी का उद्गम किस राज्य में होता है? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश। देखिए जितनी भी पठारी क्षेत्रों से निकलने वाली नदियां हैं वो ज़्यादातर मध्य प्रदेश से आकर के यूपी की बड़ी बड़ी नदियों में, गंगा यमुना में आकर के मिली हुई हैं। तो इन नदियों के नाम ध्यान में रखिएगा, इनके उद्गम स्थल ध्यान में रखिएगा और कहाँ पर आकर के ये गंगा या यमुना में मिलती हैं उन झीलों के नाम भी ध्यान में रख लीजिएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश स्पेशल में इस तरीके के छोटे छोटे बारीक क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। गंडक नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश, बिहार, नेपाल या फिर उत्तराखंड। तो गंडक नदी का उद्गम स्थल जो है वो नेपाल है, नेपाल से आती है गंडक नदी।
देश में नलकूपों से सिंचाई का प्रचलन कब प्रारंभ हुआ? देश में नलकूपों से सिंचाई का प्रचलन स्टार्ट हो जाता है 1930 से ही। तो ये हमारे 50 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। आई होप कि ये सीरीज़ आपको हेल्पफुल लगी होगी और आगामी परीक्षाओं के लिए अगर आप इसको अच्छे से रिवीजन करते हैं तो नदियों और झीलों से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बनने वाले हैं इसमें हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। इसी के साथ साथ अगर इसका कंटेंट डिस्कस जो हम लोगों ने किया है, थ्योरी की क्लास की है, उसको अच्छे से कर लीजिएगा। उसके बाद एक बार फिर से इन क्वेश्चंस को रिवीजन कर लीजिएगा, बस आपका ये तैयार हो गया। और इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो आपको जो आगे आने वाली वीडियोस हैं वो आपको मिल जाएंगी। इस जो हमारी यूपी की सीरीज़ है इसकी प्लेलिस्ट आपको यहीं पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जब आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे तो उसमें आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, वहाँ पर आप जा कर के सारी वीडियोज़ को वन बाय वन कर लीजिए। छोटी छोटी वीडियोज़ हैं ताकि आपको पूरा कंटेंट यहाँ पर क्लियर हो सके। Thank you.